श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि कार्तिक मास का बहुत ही प्यारा सा महीना चल रहा है और आ गया है 5 नवंबर और इस दिन को हम हरि चतुर्थी के नाम से भी जानते हैं। हरि चतुर्थी क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ये जो चतुर्थी आई है कब आई है? कार्तिक के महीने में। और कार्तिक का जो पूरा महीना होता है भगवान हरि, भगवान नारायण को समर्पित होता है, साथ ही साथ माँ तुलसी को समर्पित होता है। तो आज के दिन आपको क्या करना है, बस चावल के 41 यानी कि 41 दाने लेकर के एक छोटा सा उपाय करके देखिएगा, चाहे वो कोई सी भी तकलीफें हो आपकी लाइफ की ना, कोई सा भी दुख दर्द है जीवन में ना, वो सारा खत्म होगा। बहुत स्पेशल सा, बहुत प्यारा सा उपाय है, बहुत ही अच्छे से समझाऊंगा, वीडियो को पूरा देखेंगे, ठीक है ना। चलो समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे स्क्रीन पे आप सभी को चावल के बहुत सारे दाने दिख रहे हैं। जैसा कि मैंने लिखा था कि हमें कितने चावल चाहिए, इकतालीस चावल है ना, ना ही एक भी कम ना ही एक भी ज़्यादा। देखो एक उपाय गुरुजी ने सोमवार की अष्टमी का बताया था, वहां पे कितने चावल लेने थे हमें, इकतीस चावल। तो क्या आपने सोचा कि इकतीस ही क्यों लेने हैं, तीस नहीं हो सकता? कभी भी कोई भी चीज जब भगवान को समर्पित की जाती है तो वो ऑड नंबर में होती है। ऑड नंबर का मतलब क्या हुआ कि जो संख्या दो से ना कटती हो, विषम संख्या उसको कहते हैं, और वही होती है ऑड नंबर। जब हम अगरबत्ती जलाते हैं भगवान को तो कितनी जलाते हैं, या तो आप एक जलाओगे या तीन जलाओगे या पांच जलाओगे, कभी दो चार नहीं जलाई जाती, ठीक है ना। इस चीज का ध्यान रखना। तो आपको इसीलिए लेने हैं इकतालीस फोर्टी वन चावल के दाने इस उपाय में, है ना। अब इतना करने के साथ में एक आपको तांबे का लोटा लीजिएगा, उसके अंदर जल भरिएगा। अच्छा हाँ, एक कुछ लोग कहते हैं कि भैया हमारे पास तांबे का लोटा नहीं होता। देखो एक तो शुभ होता है, तांबे के लोटे से अगर हम कोई भी उपाय करते हैं, पूजन अर्चना करते हैं, आराधना करते हैं, तो वो शुभ माना जाता है। इसीलिए मैं आपको कहता हूं कि तांबे का लोटा लो। अब नहीं है घर में तांबे का लोटा तो बहुत हाथ पैर सर पटकने की जरूरत नहीं है, कोई सा भी पात्र घर में हो उसको भी इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है ना। जल ले लिया और कार्तिक मास का महत्तम महीना चल रहा है तो आपको इसमें क्या डालना है, गंगा जल डालिएगा। ध्यान रखिएगा चावल के दाने को इस कलश के अंदर या फिर उस पात्र के अंदर नहीं डालेंगे और सीधा पहुंचेंगे कहां पे, महादेव के शिवलिंग के पास में। सुबह से लेकर के शाम तक आप कभी भी उपाय कर सकते हो। सबसे अच्छी बात इस उपाय की है कि आप चाहो तो इस उपाय को मंदिर में करो या फिर आप चाहो तो इस उपाय को कहां पे कर सकते हो, घर पे भी, ठीक है ना। देखो अब वहां पे पहुंचना और पहुंचने के बाद में सबसे पहला काम करना है, फेस रखिएगा उत्तर दिशा। हम सबको बहुत अच्छे से पता है कि कहीं पे भी हमें किसी भगवान को खोजना नहीं है, महादेव का पूरा परिवार शिवलिंग के ऊपर ही विराजमान है। जब शिवलिंग को हम यहां पे खड़े होकर के देखते हैं तो हमारा जो राइट साइड होता है, यानी कि ये जो साइड होगा ये किसका होगा, भगवान गणेश का। तो इसी स्थान पर जो आपके पास में इकतालीस फोर्टी वन चावल के दाने हैं उसको आपको ऐसे ऐसे करके कुछ समझ, अब जैसे मैं लाइन बना रहा हूं इसलिए बना रहा हूं कि आपको समझने में आसानी हो, आप वैसे ही लाइन से रख देना 41 चावल के दाने। और जब यहां पे रखोगे भगवान मयूर ध्वज का स्मरण करेंगे। किसका ध्यान करोगे, मयूर ध्वज का स्मरण करके, और जो तांबे के लोटे में जल और गंगा जल आपके पास में है वो आपको पहले समर्पित करना है माता के हस्त कमल पर। अरे भगवान गणेश कौन हैं? भगवान शंकर माता सती के पुत्र ही तो हैं और प्रिय पुत्र माने जाते हैं। इसीलिए हम सबसे पहले चावल का दाना भगवान गणेश के स्थान पे चढ़ा करके और फिर जल को समर्पित करेंगे माता सती के स्थान पे, और बाकी का बचा हुआ जल फिर महादेव के शिवलिंग के ऊपर चढ़ाने से हमारे जीवन के जो दुख होते हैं, तकलीफें होती हैं, दर्द होते हैं, वो सारे खत्म होते हैं ना। भूलिएगा नहीं, इस हरी चतुर्थी का उपाय आप सबको करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ, जो कि आपको इसी चतुर्थी तिथि पे करने चाहिए और ये बहुत स्पेशल सा उपाय है। देखो, आपको लेना है दूर्वा। सबसे पहले बता दूं इस उपाय के बेनिफिट क्या हैं। अगर कोई भी घर में आपके व्यक्ति रोग से ग्रसित है, मतलब बीमारी उसकी खत्म नहीं हो पा रही है, दिन की शुरुआत ही उसकी दवा खा के होती है या उसको कोई दवा असर नहीं करती है, तो आप उपाय करेंगे। इसके लिए हमें लेना होगा दूर्वा। भगवान गणेश को सबसे अधिक प्रिय कौन सी चीज होती है? वो होती है दूर्वा। इस चीज को आपको पता होना चाहिए। कितनी दूर्वा लेनी है? या तो तीन दूर्वा ले लो या तो पांच दूर्वा। हरी वाली मिल जाए हरी ले लो, सफेद दूर्वा मिल जाए सफेद ले लो, कोई से भी आप ले सकते हो। इसके साथ ही साथ में भगवान गणेश के पास में जाना, कहीं पे भी, किसी भी मंदिर में, घर पे, कहीं पे भी कर सकते हो आप जाना और भगवान गणेश के पास में उनकी जो दांत होती है ना, दोनों में से किसी भी एक दांत के पास में जो भी व्यक्ति घर में आपके बीमार है उस व्यक्ति का नाम और गोत्र बोल के पहले तो दूर्वा चढ़ा देना, ठीक है ना। जब भगवान गणेश की पूजन अर्चना आप कर लो, उसके बाद में हमें क्या करना है, एक तांबे का लोटा लीजिएगा, ठीक है ना, उसके अंदर जल भरना और जल के अंदर क्या डालना है, गंगा जल, मैंने बता ही दिया है। और महादेव का सबसे प्रिय चीज क्या होता है, वो होता है बेलपत्र। तो आपको एक बेलपत्र लेनी है और उन सभी चीजों को लेके पहुंच जाएंगे कहां पे, महादेव के शिवलिंग के पास में। फिर से आपको वही काम करना है, महादेव के शिवलिंग के ऊपर जो भगवान गणेश का स्थान है वो होता है राइट साइड में, तो इसी स्थान पे क्या करना है, जो आपके पास में बेलपत्र है उस बेलपत्र को कुछ इस प्रकार से आपको समर्पित करना है। जो डंडी होगी वो बाहर की तरफ होगी, पत्ती होगी महादेव की तरफ। ऐसे भगवान गणेश के स्थान पे समर्पित करेंगे और उसके बाद में तीन जगहों पे जल चढ़ाएंगे। वो तीन जगह कौन सी हैं? सबसे पहले जल समर्पित करोगे जिस जगह पे आपने बेलपत्र चढ़ाया है भगवान गणेश के स्थान पे। दूसरा माता के हस्त कमल पे, जिसे हम लोग प्यार से कटी भाग बोलते हैं, और बाकी का जो बचा हुआ जल है वो पूरा का पूरा महादेव के शिवलिंग के ऊपर मणिभद्र के नाम से चढ़ाना। किसके नाम से चढ़ाओगे? मणिभद्र के नाम से चढ़ाने से हमारे घर में जो भी बीमारियां होती हैं, जो भी तकलीफें होती हैं, जो इंसान ठीक नहीं हो पा रहा वो इंसान ठीक हो जाता है और सुधर जाता है, ठीक है ना।
करना ज़रूर है। तो यहाँ पे हम लोगों ने दो उपाय की बात कर ली है। आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ, जो कि फिर से आपको करना है बेल पत्र के साथ में। लेकिन क्या इसके बेनिफिट हैं, कैसे करना है बताऊंगा जब आप सभी लोग करेंगे वीडियो को लाइक, और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो करेंगे चैनल को सब्सक्राइब, है ना। देखो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि इस उपाय के बेनिफिट क्या हैं। इस उपाय का फ़ायदा होगा धन प्राप्ति, यानी कि माँ लक्ष्मी का वास घर में नहीं है, बहुत चिंतित हो, कर्ज में डूबे जा रहे हो, मतलब पैसे की तो किल्लत ही बची है घर में ना, तो आप इस उपाय को करेंगे। इसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी किसकी, लाल चंदन की, है ना। बहुत ध्यान से समझिएगा, हमें क्या लेना है, लाल चंदन लीजिएगा। आपको पता होगा भगवान गणेश को खुश करने के लिए हमें दो नाम लेने चाहिए, और वो दो नाम कौन से हैं, एक है रिद्धि और दूसरी है सिद्धि। क्या है, एक है रिद्धि और दूसरी है सिद्धि। तो आपको बेलपत्र जो दिख रहा है, इस बेलपत्र की नीचे की जो दोनों छोटी-छोटी पत्तियां आपको दिख रही हैं, इसी पे आपको लाल चंदन से कुछ इस प्रकार से बनाना होगा। क्या, आपको ऐसे बिंदी लगा देनी है, दो बिंदियां लगाना लाल चंदन की, एक बिंदी लगाओगे रिद्धि के नाम की और दूसरी बिंदी सिद्धि के नाम की, लगा दिया। अब फिर इस बेलपत्र को उठाएंगे, सेम प्रोसेस करना है, तांबे का लोटा लेंगे, जल भरेंगे, गंगा जल डालेंगे और आपके घर में या फिर महादेव के शिवलिंग के पास में जाना, फेस रखिएगा उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन। सबसे पहला काम करेंगे जल चढ़ाएंगे। यहाँ पे पहले बेलपत्र चढ़ाने का प्रावधान नहीं है, पहले आपको एक लोटा जल चढ़ाना है महादेव के शिवलिंग के ऊपर, और उसके बाद में आपके पास में जो एक बेलपत्र है, जिस स्थान से खड़े होकर के जल चढ़ाया है उसी स्थान पे खड़े होकर के और उसी जगह पे आप अगर उस बेलपत्र को रिद्धि सिद्धि के नाम से समर्पित करते हैं किसी भी चतुर्थी तिथि पे, तो इससे भगवान गणेश खुश होते हैं और हमारे घर में विराजमान होते हैं। और आपको पता होगा जिस घर में भगवान गणेश होते हैं उन्हीं के घर में कौन जाती हैं, माँ लक्ष्मी जाती हैं और दरिद्रता आपके घर से बाहर जाती हैं। ठीक है ना, समझ में आई बात मेरी? चलो, तो आप सभी को तीसरा उपाय करना है। एक बहुत ही ईजी से और बहुत आसान से उपाय की हम लोग बात करने जा रहे हैं, समझने की कोशिश करिएगा। यह उपाय आपको करना है भगवान हरि के नाम से, ठीक है ना, समझने की कोशिश करना। सबसे पहले बात करते हैं उपाय के फायदे। दो फायदे हैं, जैसे आप कभी भी घर से बाहर गए और आपका काम नहीं हुआ तो उपाय करेंगे, या फिर आपके घर में बहुत लड़ाई झगड़े क्लेश ऐसी संभावनाएं बनती हैं तो आप इस उपाय को करेंगे। इसके लिए क्या करना होगा, हमें लेने हैं चावल के दाने। अब यहाँ पे चावल का दाना आपको गिनना नहीं है ना, बस एक चुटकी चावल का दाना उठा लो। चावल के दाने को लेने के बाद में आपको जरूरत पड़ेगी इस तरीके से हल्दी की। ध्यान रखिएगा, हमें हल्दी की गांठ नहीं लेनी है, आपको इस तरीके से पिसी हल्दी लेनी होगी, ठीक है ना, ज़्यादा नहीं, बस एक चुटकी आपको पिसी हल्दी लेनी है। और इन दोनों चीज़ों को लेके पहुंच जाएंगे कहां पे, किसी भी आंवले वृक्ष के नीचे। मेरी बात ध्यान सुनिएगा। अब जरूरी नहीं है कि यह उपाय आप चतुर्थी पे करो, अगर मान लो वीडियो को लेट देख रहे हो, नहीं कर पा रहे हो आज उपाय को, तो कल कर लेना, परसों कर लेना, बट कार्तिक मास में आप इस उपाय को जरूर करना चाहिए ना। सबसे पहला काम, जो चावल के दाने हैं उसे आप अपने पास रखेंगे।
उसको नहीं समर्पित करेंगे, सिर्फ और सिर्फ एक चुटकी हल्दी ओम नमो भगवते वासुदेवाय का स्मरण करके आपको आंवले पेड़ की जड़ में चढ़ाना। जिस स्थान पे आपने आंवला चढ़ाया है, आ, सॉरी <laughs> आपने हल्दी चढ़ाया है, उसी स्थान पे एक लोटा जल चढ़ा देना। बाकी का जो एक चुटकी आपके पास में चावल का दाना है, आंवले पेड़ के आसपास कोई और वृक्ष हो, उस पेड़ के नीचे चिड़ियों के लिए डाल देने से हमारे घर से जो क्लेश होता है वो दूर होता है। आप किसी भी काम के लिए घर से बाहर जाओगे और इस उपाय को करके जाना, आपको सफलता 100% मिलेगी, ठीक है ना। तो करके देखेंगे। बाकी मैंने तो कोशिश की है आप सभी को अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करेंगे, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ आज मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।